हेलो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Hindi AV Notes के यूट्यूब चैनल पर। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे UPSC, UPPSC, SSC में पूछे गए विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्न और हम आपको व्याख्या सहित उनके उत्तर बताएंगे। ये भाग दूसरा है जिसमें हम विज्ञान के प्रश्नों को विस्तृत में चर्चा कर रहे हैं। इससे पहले एक और भाग हम बना चुके हैं और इसी प्रकार के हम और भी अन्य विषयों के प्रश्न लेके आने वाले हैं, तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Hindi AV Notes को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप आने वाले सभी वीडियोस समय पे देख पाएँ। तो चलिए हम बिना समय गंवाए अब शुरू करते हैं। आ, तो पहला प्रश्न है, ऑटोमोबाइल्स के हाइड्रोलिक ब्रेक के कार्य करने का सिद्धांत क्या है? किसके सिद्धांत पे कार्य करता है? यानी आर्किमिडीज के सिद्धांत पे, न्यूटन के गति के नियम पे, बर्नौली के सिद्धांत पे या पास्कल के नियम पे? तो इसका उत्तर है पास्कल के नियम पे ये काम करता है। देख लेते हैं क्या क्या है, इसकी व्याख्या क्या है। आर्किमिडीज का सिद्धांत ये है कि जब कोई वस्तु किसी द्रव्य में डूबने लगती है तो वह द्रव के अंदर अपने आयतन के बराबर आयतन के द्रव को विस्थापित करके स्वयं उसका स्थान ले लेती है, जैसे कि लोहे का जहाज पानी में तैरता है। न्यूटन का गति विषयक तृतीय नियम है कि प्रत्येक क्रिया की उसके समान परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। जैसे जब बंदूक से गोली छोड़ी जाती है तो हमें पीछे की ओर झटका लगता है। बर्नौली के नियम के अनुसार जिस स्थान पर द्रव्य का वेग कम होता है वहां दाब अधिक होता है तथा जिस स्थान पर वेग अधिक होता है वहां दाब कम होता है। पास्कल के नियम के अनुसार ऑटोमोबाइल्स के हाइड्रोलिक ब्रेक काम करते हैं। परखनली शिशु के मामले में निषेचन परखनली के अंदर होता है या शिशु का परिवर्धन परखनली के अंदर होता है या निषेचन माता के शरीर से बाहर होता है या अनिषेचित अंड का परखनली के अंदर परिवर्तित होता है। तो उत्तर है निषेचन परखनली के अंदर होता है। परखनली शिशु को जन्म देने के लिए इच्छित स्त्री का स्त्री का अंडाणु बाहर निकालकर उसे एक परखनली में पुरुष के शुक्राणु से निषेचित कराकर पुनः स्त्री के गर्भाशय में पहुंचा दिया पहुंचा दिया जाता है। निषेचित अंडाणु गर्भाशय में सामान्य अंडाणु की भांति विकसित होकर शिशु के रूप में जन्म लेता है। परखनली निषेचन की इस विधि को इन विट्रो फर्टिलाइजेशन कहते हैं। इस विधि से संतानहीन महिलाओं को जो साधारण रूप से गर्भधारण नहीं कर पाती हैं, संतान सुख की प्राप्ति हो जाती है। भारत में प्रथम परखनली शिशु 6 अप्रैल 1986 में मुंबई में पैदा हुआ था, जिसका नाम इंदिरा रखा गया था।
मोनाजाइट किसका अयस्क है? जर्कोनियम, थोरियम, टाइटेनियम या लौह? तो उत्तर है थोरियम। मोनाजाइट और थाई, थायोराइट परमाणु ईंधन के रूप में प्रयुक्त किए जाने वाले खनिज तत्व थोरियम के अयस्क हैं। मोनाजाइट जिसमें 18 परसेंट थोरियम होता है, भारत के केरल तथा मद्रास के समुद्र तट की बालू में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। विश्व में थोरियम के इस अयस्क की सर्वाधिक मात्रा भारत तथा पश्चिमी अफ्रीका में पाई जाती है। थोरियम के इस अयस्क को ब्रीडर रिएक्टर के माध्यम से यूरेनियम 233 में परिवर्तित करके परमाणु विद्युत का उत्पादन किया जाता है। पानी आयनिक लवण का सुविलायक है क्योंकि उसका क्वथनांक उच्च है, उसका द्विध्रुव आघूर्ण अधिक है, उसकी विशिष्ट ऊष्मा अधिक है या उसका कोई रंग नहीं होता। तो उत्तर है उसका द्विध्रुव आघूर्ण अधिक है। पानी हाइड्रोजन के दो परमाणुओं तथा ऑक्सीजन के एक परमाणु से मिलकर बना एक ध्रुवीय यौगिक है। पानी का द्विध्रुव आघूर्ण अधिक होने के कारण आयनिक लवणों का ये श्रेष्ठ सुविलायक होता है। जस्तेदार लोहे की चादरें जंग से बची रहती हैं क्योंकि उनमें से निम्नलिखित की परत विद्यमान होती है, सीसा, क्रोमियम, यशद या वंग। तो लोहे की किसी भी वस्तु को वायुमंडल में खुला छोड़ देने पर वायुमंडल में उपस्थित ऑक्सीजन एवं नमी से अभिक्रिया होती है। इस अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप फेरिक हाइड्रोक्साइड तथा फेरिक ऑक्साइड के मिश्रण का निर्माण होने से जंग लग जाती है। लोहे को जंग लगने से बचाने के लिए उस पर यशद या जस्ते का लेपन किया जाता है, जिसे जस्तीकरण कहते हैं। टिन, जिसमें कि टिन 67 परसेंट, सीसा 33 परसेंट के मिश्रण का उपयोग धातुओं में टांका लगाने के लिए किया जाता है। क्रोमियम, लोहा, निकल तथा कार्बन मिलाकर स्टेनलेस स्टील तैयार किया जाता है। कोलेस्ट्रॉल क्या है? कीटनाशी, विटामिन, स्टेरॉइड या एंजाइम। तो उत्तर है स्टेरॉइड। यह किसी क्रिया में उत्प्रेरक का कार्य करता है। कोलेस्ट्रॉल की अतिरिक्त मात्रा से हृदय वाहिका रोग, धमनियों या पक्षपातों, पक्षघातों के दृढ़न जैसी समस्याएं हो सकती हैं। कोलेस्ट्रॉल एक प्रकार का स्टेरॉइड है। मानव भ्रूण का हृदय कब स्पंदन करने लगता है? अपने परिवर्धन के प्रथम सप्ताह में, तृतीय सप्ताह में, चतुर्थ सप्ताह में या छठे सप्ताह में? तो उत्तर है चतुर्थ सप्ताह में पुरुष शुक्राणु द्वारा स्त्री अंडाणु को निषेचित किए जाने के बाद निर्मित भ्रूण के चौथे सप्ताह अर्थात एक माह में हृदय, आरंभिक आंखों का विकास तथा पैरों के चिन्ह बनने लगते हैं। किसी वयस्क कामगार के लिए एक दिन के संतुलित आहार में कार्बोहाइड्रेट खाद्य और कुल प्रोटीन खाद्य उत्कृष्ट और निम्न दोनों ही का क्रमशः तोल होना चाहिए। 600 ग्राम और 420 ग्राम, 600 ग्राम और 600 ग्राम, 420 ग्राम और 600 ग्राम, 420 ग्राम और 420 ग्राम। तो उत्तर है 600 ग्राम और 420 ग्राम। मनुष्य के भोजन का पोषक तत्व छह प्रकार के यौगिकों, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, खनिज लवण, जल और विटामिन से बना होता है। एक वयस्क कामगार को प्रतिदिन 400 से 500 ग्राम कार्बोहाइड्रेट, बयासी से 100 ग्राम प्रोटीन तथा औसतन 2 ग्राम वसा की आवश्यकता होती है। निम्नलिखित में से किस प्रोटीन विटामिन को हार्मोन माना जाता है? निम्नलिखित में से किस विटामिन को हार्मोन माना जाता है? ए, बी, सी या डी? तो उत्तर है डी। सूर्य के प्रकाश में एर्गोस्टेरोल की सहायता से कोलेस्ट्रॉल के सिंथेसिस द्वारा विटामिन डी बनता है। सिंथेसिस द्वारा की गई यह क्रिया हार्मोन जैसी होती है, जिसके कारण विटामिन डी को हार्मोन समझा जाता है। दूध को पचाने के लिए आवश्यक एंजाइम रेनिन और लैक्टेस मानव शरीर में कितने वर्ष की आयु में लुप्त हो जाता है? दो वर्ष, तीन वर्ष, पांच वर्ष या आठ वर्ष? तो उत्तर है आठ वर्ष। माँ का दूध बच्चों के लिए संपूर्ण आहार होता है। बच्चों में दूध को पचाने हेतु आवश्यक रेनिन एवं लैक्टेस नामक हार्मोन का स्रावण होता है। रेनिन और लैक्टेस दोनों एंजाइम मानव शरीर में आठ वर्ष की आयु तक लुप्त हो जाते हैं। विकास के उत्परिवर्तन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? हक्सले ने, डार्विन ने, लेमार्क ने या ह्यूगो डी व्रीज ने? तो उत्तर है ह्यूगो डी व्रीज ने। उपार्जित लक्षणों की वंशानुगति का सिद्धांत लेमार्क ने, प्राकृतिक वर्ण का सिद्धांत डार्विन ने, उत्परिवर्तनवाद का सिद्धांत ह्यूगो डी व्रीज ने। जीव द्रव्य जीवन का भौतिक आधार है हैक्सले। उत्परिवर्तन उत्परिवर्तन का अर्थ है अचानक आनुवांशिक परिवर्तन, जीवों के जीन में अचानक परिवर्तन आ जाता है, फलतः धारक जीव में ऐसी विलक्षणताएं उत्पन्न होती हैं जो माता-पिता में नहीं होती हैं। यदि एक पिता का रक्त वर्ग ए और माता का रक्त वर्ग ओ है तो बताइए उनके पुत्र का निम्नलिखित में से कौन सा रक्त वर्ग हो सकता है? बी, ए बी, ओ या बी, ए बी अथवा ओ? तो उत्तर है ओ। चूंकि देखिए चार रक्त समूह होते हैं, चार रक्त, रक्त के ग्रुप होते हैं, ए, बी, ए बी और ओ। और यदि किसी पिता का रक्त वर्ग ए और माता का रक्त वर्ग ओ है तो उनसे होने वाली संतान पुत्र का रक्त वर्ग जो समूह है वो ए अथवा ओ में से कोई एक हो सकता है। और चूंकि ऑप्शन में हमें ओ दिया गया है अकेला, यहाँ यदि ऑप्शन में ए अथवा ओ दिया होता तो वो सही होता, तो इस हिसाब से ऑप्शन सी ठीक है, यानी कि ओ। एक और बात आप जान लीजिए, यदि किसी व्यक्ति को रक्त दिया जाता है और आ, किसी व्यक्ति का जो भी रक्त ग्रुप होता है या रक्त वर्ग होता है उसे उसी रक्त वर्ग का जो ब्लड है वो दिया जाता है, क्योंकि यदि उसे दूसरे रक्त समूह का रक्त वर्ग का ब्लड दे दिया जाएगा तो उसके शरीर में थक्का जमने लगेगा और इस क्रिया को अभिश्लेषण या क्लम्पिंग कहते हैं और इससे उस व्यक्ति की मृत्यु हो जाएगी।
अगला सवाल देखते हैं। हाइड्रोजन गैस का एक मोल ऑक्सीजन के आधिक्य में जलकर 290 किलो जूल ऊष्मा देता है। उन्हीं परिस्थितियों में 4 ग्राम हाइड्रोजन गैस के जलने पर कितनी ऊष्मा उत्पन्न होगी? तो इसका उत्तर है 580 किलो जूल, क्योंकि यहाँ दिया हुआ है 290 किलो जूल और एक मोल बोला गया है, एक मोल में यानी कि दो ग्राम, तो यहाँ चार ग्राम हुआ यानी दुगना, और यदि हाइड्रोजन दुगना होगा तो जो ऊष्मा होगी वो भी दुगनी हो जाएगी। तो इस प्रकार उत्तर आया है 580 किलो जूल। अगला, यदि हवा का तापमान बढ़ता है तो उसकी जलवाष्प ग्रहण करने की क्षमता घटेगी, बढ़ेगी, पहले घटेगी फिर बढ़ेगी या कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो उत्तर है बढ़ेगी, क्योंकि जो वायुमंडल में आर्द्रता है और तापमान है उसका प्रत्यक्ष संबंध होता है, और यदि जो वायु है उसका तापमान बढ़ेगा तो उसकी नमी धारण करने की क्षमता बढ़ जाएगी। एटम में न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? जे जे थॉम्सन, चैडविक, रदरफोर्ड या न्यूटन? तो इसका उत्तर है चैडविक ने की थी। न्यूटन की खोज सर जेम्स चैडविक ने की थी। यह विद्युत उदासीन कण है एवं इसका द्रव्यमान प्रोटॉन के बराबर होता है। इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने की थी। इसकी मात्रा हाइड्रोजन परमाणु की मात्रा की एक बटा अठारह सौ चालीस होती है और इस पर ऋण आवेश की एक इकाई होती है। रदरफोर्ड ने परमाणु का प्रथम विखंडन तथा परमाणु शोध की खोज की। न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण नियम की खोज की। यह नियम है पृथ्वी पर सभी वस्तुएँ पृथ्वी द्वारा आकर्षित होती हैं। चलिए अगला सवाल देखते हैं। दूरदृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति को कठिनाई होती है इनमें से क्या? दूर की वस्तुएँ स्पष्ट देखने में, पास की वस्तुएँ स्पष्ट देखने में, दूर और पास दोनों की वस्तुएँ स्पष्ट देखने में, या इनमें से कोई भी नहीं, या इनमें से सभी, क्षमा कीजिए। तो उत्तर है पास की वस्तुएँ स्पष्ट देखने में। इसमें सिंपल आप आ, इस तरह याद रख सकते हैं। देखिए, जहाँ भी कहा जाएगा कि दूरदृष्टि दोष है, दोष है तो उसको पास की वस्तुएँ नहीं दिखाई देंगी, और कहा जाएगा निकट दृष्टि दोष है तो उसे दूर की वस्तु नहीं दिखाई दी जाएगी, देगी। ये ठीक उल्टा है, क्योंकि दूरदृष्टि दोष के कारण आँखें दूर की वस्तु तो देख सकती हैं, लेकिन नजदीक की वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना के पीछे बनता है। इतने नजदीक की वस्तु, इसलिए नजदीक की वस्तु नहीं दिखाई देती। इसके उपाय के लिए उत्तल लेंस का चश्मा लगाया जाना चाहिए। भारी जल का रासायनिक फॉर्मूला है H2O, D2O, H2CO3 या H2S। तो उत्तर है D2O। अगला सवाल देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य ताप पर ठोस अवस्था में रहता है? क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन या फ्लोरीन? तो उत्तर है आयोडीन। आयोडीन नीले काले रंग का अपारदर्शी क्रिस्टलीय ठोस है जिसमें धात्विक चमक होती है, अर्थात आयोडीन सामान्य ताप पर ठोस अवस्था में रहता है।
छपाई में प्रयोग की जाने वाली स्याही निम्नलिखित में से किसके अपघटन से प्राप्त होती है? एसिटिलीन, मीथेन, कार्बनिक टेट्राक्लोराइड या बेंजीन। तो उत्तर है मीथेन। छपाई में प्रयोग की जाने वाली स्याही मीथेन के अपघटन से प्राप्त होती है। मीथेन को 1000 डिग्री सेल्सियस तापमान पर जलाने पर कार्बन ब्लैक बनता है, जिसका उपयोग छपाई की तैयारी बनाने में किया जाता है या छपाई करने में किया जाता है। कॉर्क निम्नलिखित में से किस पेड़ से प्राप्त होता है? डलबर्जिया, सेड्रस, क्वैकस या आर्जिमोन। तो उत्तर है क्वैकस। कॉर्क ओक नामक वृक्ष से प्राप्त किया जाता है, जिसका वैज्ञानिक नाम क्वैकस सुबर है। तो दोस्तों, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, और आने वाले सभी वीडियोस इसी प्रकार के हम सभी विषयों पे लेके आने वाले हैं। जो भी सवाल UPPSC, UPSC और SSC में पूछे गए हैं उन्हें इसी तरह हम व्याख्या में बताने वाले हैं। हो सकता है इस वीडियो में कुछ कमी रही हो, आगे आने वाले वीडियोस में मैं उन्हें सुधारने का प्रयास करूंगा। और प्लीज़ मुझे कमेंट द्वारा भी बताइएगा कि कैसे मैं और सुधार उनमें कर सकता हूं, ताकि आपको पढ़ाई में मदद मिले। और चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।